दोस्तो मुझे पता है कि आप सभी इंडियन रेलवे एंटीपीशी के एग्जाम का बेसे बेसे इंतजार कर रहे हैं आप में से ज़्यादातर कंडिटेट्स ने रेलवे एंटीपीशी 2019 के लिए एपलाई किया था दोस्तो आप सभी को पता है कि railway में NTPC में दो टाइप की जो है vacancies निकली थी एक तो undergraduate post और दूसरी graduate post दोस्तो इंडियन railway ने एक officially hint यहाँ पर दे दिया है कि कब आपका जो है exam हो सकता है railway NTPC 2019 का अगर आप जाना चाते हैं तो ये वीडियो आप लास तक देखते रहेगा बहुत ही महतोपूर है exam dates के बारे में मैं आपको hint देने वाला हूँ दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ ये जो exam dates मैं आपको बताऊँगा ये officially नहीं बताई गई है लेकिन आपको जो है एक hint railway ने officially दे दिया है सबसे पहले दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि railway में paramedical post के लिए online form जो है आपके निकले थे और जो paramedical post थी वो केवल और केवल medical stream से जोड़े condensed के लिए थी यानि जिसमें आपके पास अगर special qualification है paramedical के लिए आप apply कर सकते थे दोस्तो paramedical के लिए official form status जो है railway ने declare कर दिया है कि आप जो है अपने form का status चेक कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि दोस्तो आपका जो form status है वो यहाँ पर railway ने बता दिया है आप दोस्तो अपनी registration ID, date of birth से अपना form status देख सकते हैं इन्होंने एक और बात दोस्तों यहाँ पर clearly का हुआ है कि जो computer based test होगा paramedical post के लिए वो आपका second week of July में conduct करा जाएगा दोस्तों यहाँ पर ने कहा है कि second week of July में conduct करा जाएगा यहाँ पर जो number of application है वो काफी कम आए है और दोस्तो maximum जो है two to three days में railway जो है इस paramedical post के लिए exam ले लेगी उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपका जो NTPC का exam होगा दोस्तों undergraduate और graduate post के लिए वो है यहाँ पर जुलाई के बाद ही scheduled है क्योंकि दोस्तों मानके चलिए कि कोई notification आता है जुलाई में तो यहाँ पर अगर railway की NTPC की dates होंगी उनका जो notification है वो जुलाई में आपको मिल जाएगा लेकिन जो आपका exam होगा जहां तक मेरा नुमायन है दोस्तों वो अगस्त में शुरू हो सकता है यहाँ अगस्त में आपको आपका जो exam है NTPC का वो शुरू हो सकता है और एक बात दोस्तों यहाँ पर यह जो exam है यह एक दो दिन नहीं चलेगा बलकि एक दो महीने चलेगा क्योंकि यहाँ पर जो number of application है लगबग दोस्तों एक पॉइंट तीन जरो क्रोड के लगबग जो है यहाँ पर application आए हुए है तो एक महीने में तीनों shift में भी अगर railway conduct कराएगा तो यहाँ पर possible नहीं है कि एक ही महीने में वो complete करा दे और दोस्तों जैसे official notification आएगा वो कम से कम आपका एक महीना पहले आपको देखने को मिलेगा यहाँ अगर आपका exam अगस्त में होगा तो यहाँ पर आपको जून के last में ही official notification मिल जाएगा पहले आपको form status मिलेगा जिस पर कार आपको आपका जो railway group D का मिला था पीछी अब जो है परamedical का मिला है तो आपको form status भी मिलेगा कि आपका form accept हुआ है या फिर reject हुआ है उसके बाद जो है कुछ time के बाद ही जो है railway exam dates को declare कर देगा एक और बात दोस्तों यहाँ पर जो undergraduate और graduate post है उनके लिए exam भी आपका अलग लग होगा लेवल भी आपका exam का अलग लग रहने वाला है तो दोस्तों यह थी एक खबर इससे आपको hint मिल गया है कि आपका जो railway NTPC का exam है वो जुलाई के बाद ही होगा चाहिए अगस्त में हो सेप्टेंबर में हो लेकिन दोस्तों यहाँ पर possibilities है कि जुलाई के बाद ही आपका exam होगा अगर हम यह मान के चले कि जुन में आपका exam हो जाए तो ऐसा बिल्कुल भी possible नहीं है एक महीने में exam conduct राना possible नहीं है अभी दोस्तों इतने जदा forms NTPC के लिए आए हैं उनकी security भी करनी railway को जरूरी है तो इस security के बाद दोस्तों आपका form status आएगा उसके बाद आपको जो है नोटिफ केसिन मिलेगा कि कब आपका exam है उसके बाद दोस्तों आपको exam dates मिलेंगी और फिर आपके admit card आएंगे और तब जाके exam होगा तो इस process में कम से कम एक से डेड़ महीन आपका definitely लगेगा तो आपका exam दोस्तों जोलाई के बाद है अगस्ति या फिर सेप्टेंबर में आपका exam definitely शुरू हो जाएगा जैसे ही कोई official update इसके regarding आता है तो मैं आपको वीडियो के माद दिम से बता दूँगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके गंटिक आइकन दबा लिजे ताकि आपको हर नए सरकार दिनों के admit card exam रिजिट से जोड़ी सूचनाओं के अपडेट्स मिलते रहे मैं मिलता हूँ आपको गली वीडियो में बने रही है मारे साथ इंडिन रोजगार पर जै हिंद जै भारत